हर हर महादेव कारकम में हमारे साथ जुड़े विभिन्द राज्यों के आदर्ने मुख मंत्री उपमुख मंत्री केंद्रिय मंत्री मंदल के मेरे सहयोगी गाण टूरिजम इंडस्ट्री के साथ ही देश विदेश से वारण से पहुँचे टूरिष्ट अन्य माहनुभाव देवी और सज्जनों आज लोड़ी का उमंग भरात्यों हार है आने वाली दिनों में हम उत्रायन मकर्शक्रांती भोगी बिहू पॉंगल जैसे अनिग वित पर्वभी मनाएंगे मैं देश और दुनिया में इन त्वहारों को मना रहे सभी लोगों को बधाई देता हूँ अपनी शुप कामनाई देता हूँ साथ्यों हमारे पर्वों दान दक्षिना तब तपस्या हमारे संकल्पों की सिद्धि के लिए हमारी आस्था हमारी मान्यता का एक अपना महत्व है और इसमें भी हमारी नदियों की भूमी का महत्वपुण है ऐसे समय में हम सभी नदी जलमार्गों के विकास से जुड़े इतने बड़े उत्सव के साक्षी बन रहे हैं आज मेरी कासी से डिबुरगण के बीच दुनिया की सबसे लंबी नदी जल्यात्रा गंगा विलास क्रुज का शुभारंब हुआ है इससे पूर्वी भारत के अनेक परियतक स्थल वर्ल्ड टूरिजम मैप में और प्रमुक्ता से आने वाले हैं काशी में गंगा पार यह जो नई निर्मित अद्वुत टैंट सिटी से वहां आने वर रहने का एक और बड़ा खारण देश दुनिया के परियतकों स्रद्धालों को मिला है इसके साथ साथ आज पस्चिम मंगाल में मल्टी बोर्डल टर्मिनल यूपी और बिहार में फ्लोटिंग जेटी असम में मेरिटाइम स्किल सेंटर सी प्रिपेर सेंटर तर्मिनल कनेक्टिमिटी प्रोजेक्ट ऐसे एक हजार करोड रुपे से अधिक के प्रोजेक्ट का भी शिलान्यास और लोकारपन हुआ है ये पुर्वी भारत में ट्रेड और टूरिजम से जुड़ी संभावनाओं का विस्तार करने वाले है रोजगार के नए अवसर बनाने वाले है साथियों गंगाजी हमारे लिए सिर्फ एक जलधारा भर नहीं है बलकि ये प्राचिन काल से इस महान भारत भूमी की तब तप्रस्या की साक्षी है भारत की स्थितिया परिस्थितिया कैसी भी रही हो मा गंगे ने हमेशा कोटी कोटी भारतियों को पोशित किया है प्रेरित किया है इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या हो सकता है कि गंगाजी के किनारे की पूरी पट्टी की आजहादी के बाद विकास में पिछरती ही चली गई आगे जाने की तो बात ही छोड़ दीजिए इस बज़र से लाखों लोगों का गंगाज किनारे से पलायन भी हुआ इस थिति को बदला जाना जरूरी था इसलिए हमने एक नई एप्रोच के साथ काम करना तै किया हमने एक तरफ नमामी गंगे के माध्यम से गंगाजी की निर्मलता के लिए काम किया वही दूसरी तरफ अर्थ गंगा का भी अभियान चलाया अर्थ गंगा यानि हमने गंगा के आस्पास बसे राज्यों में आर्थी गतिविध्यों का एक नया वातावर्ण बनाने के लिए कदम उठाए ये गंगा विलास कुरूच इस अर्थ गंगा में उसके एक अभियान को नई ताकत देगा उत्तरप्रदेश, बिहार, असम, पस्टिम मंगाल और मंगला देश की आत्रा के दोरान ये कुरूच हर तरह की सुविधा मुहया कराएगा साथियों, आज मैं उन सभी विदेशी टुरिस्ट का विशेश अभिननन करता हूँ जिस कुरूच के माध्यम से पहले सफर पर निकलने वाले हैं आप सभी एक प्राचीन शहर से एक आदुनिक कुरूच से सफर करने जा रहे हैं मैं अपने इन विदेशी टुरिस्ट साथियों से विशेश तोर पर कहूंगा की पर पर निएज एक अंद वाहत से खवीज्ग के विशेश प्राचीन विशेश इंड बीदीन इन वर्स, इंड रॉली बीस्परिएंस फ्रॉम रहत बिकाश्य काश्चछ इंडिया लोरी ऑन्राइप हर्ट वर्रवन इरिस्प्रट आप्रव जियन रॉली जियन कीर्टर गॉंतो भल्स्ट इंडियोग व्रूवर्टेश वजयन प्रम डिप्रेंट पार्ट्स अब दो वर्ल साथियो एक क्रूज यात्रा एक साथ अनेक नए अनुभव लेकर आने वाली है ये जो लोग इस में से अध्यात्म की खोज में है उन्हें वारानसी, काशी बोध गया विक्रम शिला पटना साहिब और माजूली की यात्रा करने का सोभागी मिलेगा जो मल्टी नेशनल क्रूज का अनुभव लेना चाहते हैं उन्हें धाका से होकर गुजारने का अउसर मिलेगा जो भारत की नेशनल डावर्सिटी को देखना चाहते हैं उन्हें ये क्रूज सुन्दरवन और असम के जंगलों की सैर कराएगा जिन लोगों की रूची भारत में नदियों से जुड़े सिस्टिम को समझने में है उनके लिए यात्रा बहुत महत्पन होगी क्योंकि ये क्रूच पचीस अलग अलग नदियां या नदि धाराओं से होकर गुजरे गिया और जो लोग भारत के सम्रद्ध खान पान का अनुभू लेना चाहते हैं उनके लिए भी ये बहत्रीन अवसर है यानि भारत की विरासत और आधुनिक्ता का अद्वुत संग्यम हमें इस यात्रा में देखने को मिलेगा कुरूज टुरिजम का ये नया दौर इस खेत्र में हमारे युवा साथियों को रोजगार स्वरोजगार के नए अवसर भी देगा विदेशी परियटकों के लिए तो ये आकर्षन होगा ही देश के भी जो परियटक पहले ऐसे अनुभवों के लिए विदेश जाते थे वे अब पुर्वी भारत पुर्वी भारत का रुख कर पाएंगे ये क्रूच जहां से भी गुजरेगा वहां विकास के एक नई लाइन तयार करेगा क्रूच टूरिजम के लिए ऐसी ही व्यवस्ताएं हम देश भर के नदी जलमारगाँ में तयार कर रहे हैं शहरों को बीच लंबे रिवर क्रूच के अलावा हम अलग-अलग शहरों में छोटे क्रूच को भी बढ़ावा दे रहे हैं काशी में भी इस प्रकार की व्यवस्ता अभी चल रही है यह हर परियटक मर्ग की पहुंच में हो इसके लिए बजेट से लेकर लगजरी क्रूच तक हर प्रकार की सुविधाएं देश में विक्सित की जा रही है साथियों देश में क्रूच टूरिजम और हेरिटेज टूरिजम का यह संगम ऐसे समय में हो रहा है जब भारत में परियटन का एक बुलंद दौर शुरू हो रहा है भारत की वैस्विक भुमिका जैसे जैसे बढ़ रही है वैसे वैसे भारत को देखने भारत को जानने और भारत को समझने की उत्सुकता भी बढ़ रही है इसलिए बीते आठ वर्षों में हमने भारत में टूरिजम सेक्टर के विस्तार पर विशेश बल दिया है हमने अपने आस्था के स्थानों तीर्थों अइत्यासिक स्थलों के विकास को भी प्राफिक्ता बनाया है काशी नगरी तो हमारे इन प्रयासों की साक्षात साक्षी बनी है आज मेरी काशी की सडके चोड़ी हो रही है गंगा जी के घाट स्वच्च हो रहे हैं काशी विश्वनाद धाम का पुनर निर्माण होने के बाद जिस प्रकार स्रद्धालू और परेटर को हमें उत्सा देखा जा रहा है वो भी अबुत्पुर्व है बीते वर्ष जितने स्रद्धालू काशी आये हैं उत्से हमारे नावी को रेडी ठेले दिख्षया वालों दुकानदारों होटल गेस्टाउच चलाने वालों सभी को लाब हुआ है अब गंगा पार के छेत्र में इन नई टेंट सिटी काशी आने वाले स्रद्धालूओं को परेटरकों को एक नया अनुभव देगी इस टेंट सिटी में आदुनिक्ता भी है अध्यात्म भी और आस्था भी है राग से लेकर स्वाद तक बना रस का हर रस हर रंग इस टेंट सिटी में देखने को मिलेगा साथियों आज का ये आयोजन 2014 के बाद से देश में जो नितियां बनी जो निर्णे हुए जो दिशात है हुई उसका प्रतिमीम्ब है 21 सदी का ये दशक भारत में इंफ्रास्ट्रेक्टर के काया कल्प का दशक है इस दशक में भारत के लोग आधूनिक इंफ्रास्ट्रेक्टर की जो तस्वीर देखना जा रहे हैं जिसकी कल्पना तक किसी जमाने में मुश्किल थी चाहे गर्थ, टॉयलेट, बिजली, पानी, कुकिंग एस, शिक्षन संस्तान और अस्पताल जैसा सामाजिक इंफ्रास्ट्रेक्टर हो डिजिटल इंफ्रास्ट्रेक्टर हो या फिर रेल्वे, हाइवे, एर्वे और बोर्टर्वे जैसा फिजिकल कनेक्टिविटी से जुड़ा हुआ इंफ्रास्ट्रेक्टर हो ये आज भारत के तेज विकास का विक्सीद भारत के निर्मान का सबसे मजबुत स्थम्भ है सबसे चोड़े हाइवे, सबसे आधुनिक एरपोर्ट, आधुनिक रेल्वे स्टेशन सबसे उंचे और लंबे पूल सबसे उंचाई पर बनने वाली लंबी टनल से नए भारत के विकास का प्रतिमिम हम सब अनुभव करते हैं इसमें भी नदी जलबार्ग भारत का नया सामर्थ बन रहे हैं साथ क्यों आज गंगा विलास क्रुच की शुरुवात होना भी एक साधारन गटना नहीं है जैसे कोई देश जब अपने दम पर सैटलाइट को अंत्रिक्ष में स्थाबित करता है तो वो उस देश की तकनीकी छम्गता को दिखाता है वैसे ही बतीसो किलोमेटर से जादा लंबा ये सफर भारत में इनलेंड वाटरवे के विकास नदी जलमारगों के लिए बन रहे आदोलिक संसाधनों का एक जीता जागता उधारन है 2014 से पहले देश में वोटरवे का थोड़ा बहुत ही उप्योग होता था ये हाल तब था जब भारत में वोटरवे के माध्यम से व्यापार का हजारों साल पुराना इतिहास था 2014 के बाद से भारत अपनी इस पुरातन ताकत को आधुनिक भारत के ट्रांस्पोर्ट सिस्टिम की बड़ी शक्ति बणाने में जूटा है हमने देश की बड़ी नदियों में नदी जलमारगों के विकास के लिए कानून बनाया है विश्त्रत एक्षन प्लान बनाया है 2014 में सिर्फ पांच राष्ट्रिय जलमारग देश में थे आज 24 राज्यों में 111 राष्ट्रिय जलमारगों को विक्सित करने पर काम हो रहा है इन में से लगभग दो दर्जन जलमारगों पर सेवाय अभी चल रही है आठ वर्ष पहले तक सिर्फ तीस लाख मेट्रिक टन कारगो ही नदी जलमारगों से ट्रांस्पोर्ट होता था आज ये केपिसिटी तीन गुना से भी अधिक हो चुकी है नदी जलमारगों का इस्तिवाल करने वाले लोगों की संक्या भी लगातार बढ़ रही है इसमें भी गंगा पर बन रहा ये नेश्नल वाटरवे पूरे देश के लिए एक मोडल की तरह विक्सित हो रहा है आज ये वोटरवे ट्रांसपोर्ट ट्रेड और टुरिजम तीनों के लिए एक महत्वपूर्ण माध्यम बन रहा है साथियों आज का ये आयोजन पूर्वी भारत को विक्सित भारत का ग्रोथ इंजिन बनाने में भी मदद करेगा पस्टिम मंगाल के हल्दिया में आधुनिक मल्टि मोडल टर्मिनल वारानसी को जोड़ता है ये भारत बांगलादेश प्रोटोकल मार्क से भी कनेक्टेड है और नौर्थ इसको भी जोड़ता है ये कोलकता पोर्ट और बांगलादेश को भी कनेक करता है यानि ये यूपी, बिहार, जारगन, पस्तिम मंगाल से लेकर बंगलादेश तक व्यापार, कारोबार को सुगम बनाने वाला है इसी प्रकार जेटी और रोरोफेरी टर्मिनलों का भी डेट्वर्क बनाये जा रहा है इससे आना जाना भी आसान होगा मच्छवारों को, किसानों को भी सुविदा होगी शाथियों, क्रूज हो, कार्गो, शीप हो एट ट्रांस्पोर्ट और ट्रूरिजम को तो बल देते ही है इनकी सर्विस से जूड़ी पूरी इंडस्ट्री भी नए अवसरों का निर्मान करती है इसके लिए जो स्टाफ चाहिए, जो स्किल लोग चाहिए उसके लिए भी ट्रेनिंग का प्रबंद आवश्रक है इसके लिए गुहार्टी में स्किल डेवलप्मेंट सेंटर बनाया गया है जहाजों की मरम्मत के लिए भी गुहार्टी में एक नई फसिलिटी का निर्मान किया जा रहा है साथियों, ये जलमार्ग परियावरन की रक्षा के लिए भी अच्छे हैं और पैसों की बच्चत भी करते हैं एक स्टड़ी के मुताबिक सड़क के मुकावले जलमार्ग से परिवर्तन की लागत डाई गुना कमाती है वही रेल के मुकाबले जलमार से परीवन की लागत एक्तिया ही कम होती है आप कल्पना कर सकते हैं कि वोटर वेसे इंधन की कितनी बचत होती है पैसा कितना ज्यादा बचतता है भारत ने जो नई लोजिस्टिक पॉलिसी बनाई है उसमें भी तेजी से बन रही ये वोटर वे बहुत मदद करने वाले हैं इसमें भी बहुत महत्वपुन बाद ये कि भारत में हजारों किलोमेटर लंबा वोटर वे नेटवर्क तैयार होने की शमता है भारत में जो सवासों से जादा नदियां और नदी धाराएं हैं वो लोगों और सामान के ट्रांस्पोर्ट में इस्तिमाल की जा सकती हैं ये वोटर वे भारत में पोर्ट लेट डेवलप्मेंट को भी बढ़ाने में मदद करेंगें कोशिज यही है कि आने वाले वर्षों में वोटर वेज, रेल वेज और हाइवेज का मल्टी मोडल प्रणिक नेटवार्क भारत में बने हमने बंगला देश और अन्य देशों के साथ समझे भी किये हैं जिससे नौर्थ इसकी वोटर कनेक्टिविटी भी ससक्त हो रही हैं साथियों विखसित भारत के निर्मान के लिए ससक्त कनेक्टिविटी आवशक है इसलिए हमारा यह निरंतर चलता रहेगा नदी जलशक्ति देश के ट्रेड और टूरिजम को नई बुलंदी दें इसी कामना के साथ सभी कुरूज यात्रियों को सुखद यात्रा के लिए अनेक अनेक शुबकामनाई देता हूं